नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वास्थ्य विभाग में सरकारी भर्ती के लिए विज्ञापन यहाँ पे जारी कर दिया गया है। सभी तरीके की पोस्ट यहाँ पे रहेंगी। नर्स के लिए recruitment यहाँ पे आ चुका है। इसके अतिरिक्त यहाँ पे PHARMACIST ग्रेड बी की पोस्ट यहाँ पे रहेंगी। Medical officer, technical officer, assistant, ये सभी तरीके के पद यहाँ पे रहेंगे। All India भर्ती है, सभी स्टेट्स के कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। और आप सभी लोग यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है डायरेक्ट यहाँ पे recruitment है, सीधी यहाँ पे भर्ती है। मात्र आपको यहाँ पे ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है। सबसे पहले आप सभी लोग ये जान लें, इस बार जो वैकेंसीज यहाँ पे जो रिलीज़ की गई हैं, आप सभी लोग यहाँ पे हेडिंग पढ़ सकते हैं, लिखा हुआ है भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर। और देखिए भारत सरकार के तहत पूरा सरकारी भर्ती का विज्ञापन यहाँ पे आ चुका है। अप्लाई आपको यहाँ पे करना है। किस तरीके से अप्लाई करेंगे, लास्ट डेट यहाँ पे क्या रहेगी, पोस्ट वाइज कितने क्या वैकेंसी यहाँ पे शामिल की गई है, एज क्राइटेरिया, क्वालिफिकेशन और सैलरी पैकेज के बारे में इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिलने वाली है। और अप्लाई किस तरीके से करना है, सारे इंस्ट्रक्शंस मैं आपको यहाँ पर रीड करके बताने वाला हूँ। सबसे पहले आपको क्या करना है, वीडियो को यहाँ पे लाइक कर देना है, लाइक जरूर करें। All India vacancy है, सभी स्टेट्स के कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई करें, लाइक जरूर करें इस वीडियो को। कमेंट बॉक्स में कोई भी डाउट है, कोई भी सवाल है, आप सभी लोग हमसे यहाँ पे पूछ सकते हैं। और दोस्तों स्वास्थ्य विभाग की All India वैकेंसीज की जानकारी इसी तरीके से आगे चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आगे और भी वैकेंसीज की इन्फॉर्मेशन आगे आपको यहाँ पे मिलने वाली है। तो वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को यहाँ पे क्लिक कर लें और स्वास्थ्य विभाग की All India वैकेंसीज की जानकारी इसी तरीके से आगे पाते रहते। बिल्कुल शुरुआत कर देते हैं अपने अपडेट को और बढ़ जाते हैं अपनी इन्फॉर्मेशन की ओर। सबसे पहले आप सभी लोग को बताना चाहता हूं, जो पोस्ट यहाँ पे देखिए डायरेक्ट बेसिस में यहाँ पे रहेंगी, डायरेक्ट यहाँ पे recruitment है। देखिए मेडिकल ऑफिसर की यहाँ पे पोस्ट है, न्यूक्लियर मेडिसिन यहाँ पे जो डिपार्टमेंट है, एक पद यहाँ पे निकाला गया है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए मेडिकल यहाँ पे ऑफिसर की एक और पोस्ट है, न्यूक्लियर मेडिसिन के डिपार्टमेंट में दो पद यहाँ पे निकाले गए हैं। टेक्निकल ऑफिसर की यहाँ पे पोस्ट है, न्यूक्लियर मेडिसिन टेक्नोलॉजिस्ट की एक पद यहाँ पे निकाला गया है। नर्स की यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे देखिए वैकेंसी है, कुल मिला के 19 पद यहाँ पे रहेंगे, ओबीसी के 10 पद हैं और ईडब्ल्यूएस का एक पद है और अनरिजर्व के लिए 8 पद यहाँ पे रहने वाले हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए सब ऑफिसर ग्रेड बी की यहाँ पे पोस्ट है, 6 पद यहाँ पे निकाले गए हैं। और न्यूक्लियर मेडिसिन टेक्नोलॉजिस्ट की यहाँ पे वैकेंसी है, साइंटिफिक असिस्टेंट के लिए 7 पद यहाँ पे रहेंगे। साइंटिफिक असिस्टेंट की पैथोलॉजी डिपार्टमेंट में एक और पोस्ट है, 2 पद यहाँ पे निकाले गए हैं। न्यूक्लियर मेडिसिन टेक्नोलॉजिस्ट की 2 वैकेंसी है दोस्तों। और दोस्तों देखिए रेडियोग्राफी की पोस्ट भी यहाँ पे आ चुकी है, असिस्टेंट के लिए एक पद है। और PHARMACIST ग्रेड बी की यहाँ पे देखिए वैकेंसी है, एक पद यहाँ पे निकाला गया है। और ड्राइवर की वैकेंसी भी यहाँ पे रहने वाली है, कुल मिला के 11 पद यहाँ पे रहेंगे। तो डायरेक्ट बेसिस पे कुल मिला के यहाँ पे देखिए 53 पद यहाँ पे रहने वाले हैं। अब दोस्तों देखिए स्टाइपेंड बेसिस पे देखिए ट्रेनिंग की पोस्ट भी यहाँ पे आ चुकी है। कंप्यूटर ऑपरेटर का यहाँ पे एक पद है और ह्यूमन फिजिसिस्ट का यहाँ पे देखिए एक पद है। लैब टेक्नीशियन के यहाँ पे देखिए पाँच पद हैं और डेंटल टेक्नीशियन हाइजीनिस्ट के लिए तीन पद यहाँ पे निकाले गए हैं और कुल मिला के यहाँ पे स्टाइपेंड ट्रेनिंग के लिए दस पद यहाँ पे रहेंगे। दोनों वैकेंसीज को जब आप लोग यहाँ पे ऐड करेंगे तो देखिए टोटल 63 पोस्ट पे सरकारी भर्ती का विज्ञापन यहाँ पे आ चुका है। ऑनलाइन आवेदन आपको यहाँ पे करना है अगर आप लोग यहाँ पे क्वालिफिकेशन रखते हैं। अब बात कर लें तो क्वालिफिकेशन के तौर पे क्या क्या आपसे यहाँ पे मांगा जा रहा है। तो दोस्तों देखिए मेडिकल यहाँ पे जो ऑफिसर है इसमें एमएस होना जरूरी है या फिर एमडी हो एक्सपीरियंस के साथ। मेडिकल साइंटिस्ट की एक और वैकेंसी है, इसमें भी एमएस होना जरूरी है, एमडी होना जरूरी है, इसमें एक्सपीरियंस की जरूरत आपको यहाँ पे नहीं है। टेक्निकल ऑफिसर की यहाँ पे वैकेंसी है, एमएससी डिग्री मांगी जा रही है, सिक्सटी परसेंट मार्क्स होना आपका यहाँ पे जरूरी है। कोई और अन्य कोर्स आपके पास यहाँ पे अवेलेबल है, डिप्लोमा रखते हैं तो बिल्कुल अप्लाई करें। एक्सपीरियंस भी आपसे यहाँ पे मांगा जा रहा है। नर्स की वैकेंसी है दोस्तों देखिए ट्वेल्थ क्लास पास होना आपका यहाँ पर जरूरी है। जितने भी कैंडिडेट यहाँ पे डिप्लोमा रखते हैं नर्सिंग का, मीन्स कहने वाली बात है जीएनएम का डिप्लोमा है और वैलिड रजिस्ट्रेशन आपके पास किसी भी स्टेट का, किसी भी नर्सिंग काउंसिल का, तो बिल्कुल अप्लाई करें। बीएससी नर्सिंग वाले भी सभी कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। और जिनके पास देखिए नर्सिंग का ए ग्रेड का सर्टिफिकेट है, तीन साल के एक्सपीरियंस के साथ किसी भी हॉस्पिटल का, किसी भी नर्सिंग असिस्टेंट क्लास थ्री का, और यहाँ पे देखिए आर्म फोर्सेस का, तो बिल्कुल आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों देखिए आप लोगों को तीनों तरीके के कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे, जीएनएम, बीएससी नर्सिंग और सर्टिफिकेट जो यहाँ पे रखते हैं नर्सिंग का, तो सभी कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई करें। All India vacancy यहाँ पे रहेंगी, सभी स्टेट्स के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। सब ऑफिसर की एक और पोस्ट है, ट्वेल्थ क्लास पास होना आपका यहाँ पर जरूरी है। और दोस्तों देखिए साइंस होना जरूरी है केमिस्ट्री सब्जेक्ट के साथ। और दोस्तों देखिए आप लोग को यहाँ पे एक्सपीरियंस भी चाहिए, तो एक्सपीरियंस है तो ही आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। और दोस्तों देखिए अगली जो पोस्ट है scientific officer grade C nuclear medicine technologist के लिए बीएससी डिग्री मांगी जा रही है और अदर कोर्स आपके पास यहाँ पे अवेलेबल है तो बिल्कुल अप्लाई करें। और दोस्तों देखिए एक्सपीरियंस रखते हैं तो भी आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। साइंटिफिक असिस्टेंट की एक और पोस्ट है पैथोलॉजी डिपार्टमेंट में और इसमें देखिए बीएससी डीएमएलटी वाले सभी कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। और दोस्तों देखिए बीएससी अगर आपके पास है एमएलटी में तो भी आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। अगली जो पोस्ट है साइंटिफिक असिस्टेंट के लिए, इसमें देखिए बीएससी सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ होना आपका यहाँ पर जरूरी है और एक्सपीरियंस है तो बिल्कुल अप्लाई करें। बीएससी एनएमटी और न्यूक्लियर मेडिसिन टेक्नोलॉजी में साठ परसेंट मार्क्स के साथ है तो भी आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। रेडियोग्राफी की यहाँ पे पोस्ट है, बीएससी डिग्री मांगी जा रही है, रेडियोग्राफी में साठ परसेंट मार्क्स होना आपका यहाँ पर जरूरी है, इसमें एक्सपीरियंस की ज़रूरत आपका यहाँ पे नहीं है। बीएससी डिग्री अगर पचास परसेंट मार्क्स में है और देखिए एक साल का डिप्लोमा है रेडियोग्राफी में तो बिल्कुल आप लोग यहाँ पे अप्लाई करें। PHARMACIST की यहाँ पे वैकेंसी है और ट्वेल्थ क्लास पास होना आपका यहाँ पर जरूरी है, दो साल का डिप्लोमा है अगर फार्मेसी में और बिल्कुल आवेदन करें। तीन साल का ट्रेनिंग कोर्स अगर आप लोग यहाँ पे रखते हैं फार्मेसी का, वैलिड रजिस्ट्रेशन है PHARMACIST का और सेंट्रल गवर्नमेंट का हो या फिर देखिए किसी भी स्टेट फार्मेसी काउंसिल का हो तो बिल्कुल अप्लाई करें।
और दोस्तों देखिए आपको यहाँ पे बोला जा रहा है नेसेसरी होना जरूरी है, अनिवार्य रूप से आपको यहाँ पे किसी भी स्टेट का, किसी भी राज्य का आपको यहाँ पे स्टेट फार्मेसी काउंसिल का या फिर सेंट्रल काउंसिल का आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन होना यहाँ पे ज़रूरी है। ड्राइवर की अगली वैकेंसी है, ट्वेल्थ क्लास पास होना आपका यहाँ पे ज़रूरी है और ड्राइविंग लाइसेंस आपको यहाँ पे मांगा जा रहा है हैवी व्हीकल चलाने का। और देखिए अब जो पोस्ट है देखिए स्टाइपेंडरी टेक्नीशियन की यहाँ पे रहेंगी ट्रेनिंग के तौर पे। इसमें देखिए डिप्लोमा भर वाले कैंडिडेट भर पाएंगे एप्लीकेशन फॉर्म, ईसी वाले कैंडिडेट यहाँ पे और इलेक्ट्रॉनिक्स वाले जितने भी कैंडिडेट हैं सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ, तो बिल्कुल आप लोग यहाँ पे अप्लाई करें। और दोस्तों देखिए हेल्थ फिजिसिस्ट यहाँ पे वैकेंसी है, बीएससी डिग्री वाले कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे, सिक्सटी परसेंट मार्क्स होना जरूरी है। बायोलॉजी यहाँ पे देखिए बॉटनी जो है सब्जेक्ट होना आपका यहाँ पे अनिवार्य बोला गया है। स्टाइपेंडरी ट्रेनिंग की एक और वैकेंसी है लैब टेक्नीशियन के लिए, इसमें देखिए एचएससी पास होना आपका यहाँ पे जरूरी है, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ और देखिए बायोलॉजी में। और दोस्तों देखिए सिक्सटी परसेंट मार्क्स जो है आपका एग्रीगेट होना यहाँ पे जरूरी है। दोस्तों देखिए अगली जो पोस्ट है डेंटल टेक्नीशियन की यहाँ पे रहेगी हाइजीनिस्ट के लिए, और हायर सेकेंडरी आपको यहाँ पे पास होना जरूरी है और दो साल का डिप्लोमा रखते हैं इसी फील्ड में, तो बिल्कुल आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों देखिए आप लोगों को जो है सैलरी पैकेज भी बताया जा रहा है, तो उसमें दोस्तों आप लोग यहाँ पे पोस्ट के हिसाब से देख लें जो भी आपके यहाँ पे पोस्ट है, तो सैलरी पैकेज का कॉलम आपको यहाँ पे दे दिया गया है। और देखिए कितना पे मैट्रिक्स आपको यहाँ पे लेवल सैलरी आपको यहाँ पे दी जाएगी, इसकी जानकारी इस वाले कॉलम में दी गई है। और कम से कम दोस्तों यहाँ पे देखिए अठारह वर्ष आपके यहाँ पे उम्र हो, आप सभी लोग को कम से कम अठारह वर्ष यहाँ पे हो जाना चाहिए। और किसी किसी पोस्ट में देखिए पचास वर्ष उम्र आपके यहाँ पे रखी गई है, मैक्सिमम जो एज है किसी किसी में चालीस वर्ष उम्र आपके यहाँ पे रखी गई है। नर्स के लिए देखिए अठारह से तीस साल उम्र आपके यहाँ पे रखी गई है, ओबीसी के लिए तैंतीस साल है। और बिल्कुल आप लोग यहाँ पे आवेदन करें। और PHARMACIST का भी बता देता हूँ दोस्तों, यहाँ पे देखिए पच्चीस साल उम्र आपके यहाँ पे रखी गई है, अठारह से पच्चीस, तो बिल्कुल आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और जो भी कैंडिडेट यहाँ पे देखिए योग्यता रखते हैं तो ऑनलाइन आवेदन आपको यहाँ पे करना होगा। स्टाइपेंड यहाँ पे जितने भी कैंडिडेट हैं आपको भी यहाँ पे देखिए सैलरी दी जाएगी, स्टाइपेंड आपको यहाँ पे मिलेगा पर मंथ बेसिस पे आपको यहाँ पे बताया जा रहा है, और इतना सैलरी आपको यहाँ पे पर मंथ दी जाएगी। दोस्तों सिलेक्शन किस तरीके से होगा आपको यहाँ पे पोस्ट वाइज बताया जा रहा है। किसी किसी पोस्ट में देखिए रिटन टेस्ट है, किसी किसी में देखिए डायरेक्ट यहाँ पे recruitment है, किसी किसी पोस्ट में यहाँ पे इंटरव्यू भी रहने वाला है और सिलेबस भी इसी में यहाँ पे डिफाइन किया गया है। और ये आप लोग यहाँ पे देख लें, इसकी जानकारी आपको पीडीएफ में प्रोवाइड यहाँ पे करा दी गई है। अब दोस्तों यहाँ पे बात कर लेते हैं किस तरीके से अप्लाई करना है और लास्ट डेट यहाँ पे क्या रहेगी। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है एट्थ नंबर का ये जो पॉइंट है how to apply, किस तरीके से अप्लाई करेंगे, तो लिखा हुआ है आप लोगों को वेबसाइट के माध्यम से ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है। How to apply पे जाके आप लोग यहाँ पे क्लिक करके आप लोग जो है यहाँ पे ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आप लोग यहाँ पे फिल करेंगे। ये ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पे रहने वाली है। लास्ट डेट आप सभी लोग यहाँ पे देख लें, आप सभी लोग को बताया जा रहा है पंद्रह फरवरी 2021 कहने वाली बात है 21 जनवरी से लेकर 15 फरवरी 2021 तक का समय आपको यहाँ पे दिया जा रहा है। आप लोग ऑनलाइन आवेदन यहाँ पे कर सकते हैं। और दोस्तों देखिए, फ़ीस का पेमेंट भी आपको यहाँ पे करना होगा, ऑनलाइन पेमेंट आपको यहाँ पे करना है। और जितने भी कैंडिडेट यहाँ पे शेड्यूल कास्ट के हैं, शेड्यूल ट्राइब के हैं, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं और वुमेन कोई भी कैटेगरी के हो, तो देखिए आपको यहाँ कोई भी फीस का पेमेंट आपको यहाँ पे नहीं करना है। और जितने भी कैंडिडेट यहाँ पे देखिए अनरिजर्व कैटेगरी के हैं और आप लोग यहाँ पे देखिए ओबीसी कैटेगरी के हैं, तो आपको यहाँ पे फ़ीस का पेमेंट आपको यहाँ पे करना होगा। फ़ीस की जानकारी जो है आपको यहाँ पे प्रोवाइड यहाँ पे करा दी गई है, पोस्ट वाइज आपको यहाँ पे बताया जा रहा है। आप लोग यहाँ पे अपनी कैटेगरी के हिसाब से फ़ीस आप लोग यहाँ पे पे कर दें। तो पूरी जानकारी मैंने यहाँ पे कवर की है, उम्मीद करता हूँ अपडेट आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा। भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर में ये वैकेंसी यहाँ पे रिलीज़ की गई है, अच्छी खासी वैकेंसी है, डायरेक्ट यहाँ पे recruitment है, All India vacancy यहाँ पे निकाली गई है, सभी स्टेट्स के कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। लाइक करें इस वीडियो को अगर जानकारी आपको यहाँ पे मिल गई है, लाइक जरूर करें। ये तिरसठ पद पे सरकारी भर्ती का विज्ञापन यहाँ पे जारी हुआ है और अगर आप लोग यहाँ पे योग्यता रखते हैं तो अप्लाई जरूर करें, लाइक जरूर करें इस वीडियो को। कमेंट बॉक्स में कोई भी डाउट है, कोई भी सवाल है, आप सभी लोग पूछ सकते हैं। स्वास्थ्य विभाग की हर एक सरकारी भर्ती की जानकारी इसी तरीके से आगे चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आगे और भी वैकेंसीज की इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिलने वाली है, तो वीडियो के नीचे जाएँ, सब्सक्राइब के रेड बटन को आप पे क्लिक कर लें और स्वास्थ्य विभाग की आगे आने वाली हर एक सरकारी भर्ती की जानकारी इसी तरीके से आगे पाते रहते। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much.